अप्रैल के महीने में राजस्थान के बदलते मौसम और मारवाड़ की सियासी तपिश के बीच आज फिर कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। पिछले एक दो महीने से जिस बात को लेकर अटकलें जोरों पर थी, आखिर उन अटकलों पर अब विराम लग गया है और पश्चिमी राजस्थान से निकलकर देश की सियासत में अपनी खास पहचान बनाने वाले भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता जसवंत सिंह के पुत्र मानवेंद्र सिंह की आखिरकार पूरे पांच साल बाद बीजेपी में वापसी हो गई है और वो भी ऐसे समय में जब लोकसभा चुनावों के तहत मतदान की तारीख बिल्कुल नजदीक है और ऐसे समय में मानवेंद्र सिंह जसोल का बीजेपी में शामिल होना कांग्रेस के लिए एक बड़ा भारी नुकसान है और बीजेपी के लिए बड़ा वरदान साबित हो सकता है, क्योंकि मारवाड़ की राजनीति में मानवेंद्र सिंह जसोल एक बड़ा चेहरा है और एक मजबूत वोट बैंक भी अपने साथ रखते हैं। आज Barmer में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभा में बड़ी तादाद में अपने कार्यकर्ताओं के साथ मानवेंद्र सिंह जसोल भाजपा में शामिल हो गए। और आप देखिए कि गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी सभा में जसवंत सिंह को खास अंदाज में याद कर इसके संकेत भी दे दिए थे। चुनावी मौसम में मानवेंद्र सिंह की भाजपा में वापसी कई लिहाज से बेहद अहम मानी जा रही है। खासतौर पर मानवेंद्र सिंह ने ऐसे समय में भाजपा में अपनी वापसी की है जब पश्चिमी राजस्थान में भाजपा को जातीय समीकरणों को साधने के लिए एक राजपूत नेता के तौर पर उनकी सबसे ज्यादा जरूरत थी। मानवेंद्र सिंह के भाजपा में वापसी के बाद अब इस बात को लेकर चर्चाएं तेज हो गई है कि क्या इससे पश्चिमी राजस्थान में भाजपा का बिगड़ा हुआ चुनावी गणित सुधर पाएगा। क्या मानवेंद्र सिंह बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा सीट पर कांग्रेस के उम्मीदवार उम्मेदाराम बेनीवाल और निर्दलीय उम्मीदवार Ravindra Singh Bhati के साथ त्रिकोणीय मुकाबले में फंसे भाजपा उम्मीदवार Kailash Choudhary को जीत की दहलीज तक पहुंचा सकेंगे? सियासी जानकारों का कहना है कि जसोल परिवार की प्रतिष्ठा आज भी पश्चिमी राजस्थान में कायम है। जाति और सामाजिक तौर पर एक बड़ा वोट बैंक है जो इस परिवार से आज भी जुड़ा हुआ है और खासतौर पर राजपूत समाज के लोगों का ये मानना है कि कांग्रेस में जाना मानवेंद्र सिंह जसोल की मजबूरी थी, मगर कांग्रेस में उनके साथ सही बर्ताव नहीं हुआ। उन्हें जानबूझकर पहले लोकसभा और उसके बाद में विधानसभा में मुश्किल सीटों पर चुनाव लड़वाया गया और इस लिहाज से भाजपा, जो कि उनका पुराना घर है, जिस पार्टी को बनाने में उनके पिता का खासा योगदान, उसमें फिर से शामिल होना सही फैसला है।
आपको बता दें कि साल 2018 में विपरीत हालातों में विधायक रहते हुए मानवेंद्र सिंह जसोल ने भाजपा छोड़ दी थी और कांग्रेस में शामिल हो गए थे, जिसके बाद कांग्रेस के टिकट पर झालारापाटन में vasundara raje के खिलाफ चुनाव लड़ा, मगर उन्हें करारी शिकस्त झेलनी पड़ी। इसके बाद 2019 में बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा सीट से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ा, मगर इस बार भी वो जीत नहीं पाए। 2023 के विधानसभा चुनाव में शिव से चुनाव लड़ना चाहते थे, मगर कांग्रेस ने सिवाना से टिकट सौंप दिया और कांग्रेस के आंतरिक गुटबाजी के चलते इस चुनाव में भी पराजय का सामना मानवेंद्र सिंह जसोल को करना पड़ा और अब वो फिर से बीजेपी में शामिल हो गए हैं। दरअसल इस बार भाजपा के लिए बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा सीट पर चुनावी मुकाबला गले की फांस बन चुका है। बीजेपी ने Kailash Choudhary को इस सीट पर टिकट रिपीट किया है, तो वहीं कांग्रेस ने आरएलपी से आए Ummedaram Beniwal को चुनावी मैदान में उतारा है, मगर निर्दलीय उम्मीदवार शिव विधायक Ravindra Singh Bhati ने ताल ठोक कर भाजपा का समीकरण बिगाड़ दिया है। इस सीट पर जाट राजपूत जातीय समीकरणों के साथ ओबीसी की कई जातियां, अल्पसंख्यक और युवा महिला मतदाता अहम भूमिका में है। सियासी पंडित भी ये मानते हैं कि मानवेंद्र सिंह जसोल के भाजपा में आने से बाड़मेर जैसलमेर जोधपुर लोकसभा सीट सहित कई सीटों पर भी असर पड़ेगा। मानवेंद्र सिंह जसोल की घर वापसी को लेकर आपका क्या कुछ ख्याल है? क्या वाकई वो अब उम्मेदाराम और Ravindra Singh Bhati को पछाड़ते हुए Kailash Choudhary को जीत की दहलीज तक पहुंचा पाएंगे? इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।